कानपुर से एक बड़ा ही हैरान करने वाला मामला सामने आ रहा है। जी हां, कानपुर में चार साल से बंद मदरसे में किशोर का कंकाल मिलने के बाद पुलिस की चुनौती बढ़ गई है। कंकाल की शिनाख्त करना आसान नहीं है। वहीं मदरसे के ब्लैक बोर्ड पर 20 मई 2023 की तारीख से कई सवाल उठ रहे हैं। इसी बीच एक महिला ने अपने लापता बेटे का कंकाल होने की आशंका जाहिर की है। महिला का बेटा जिस तारीख को लापता हुआ है, उससे पहले की तारीख ब्लैक बोर्ड पर लिखी गई है। ऐसा लग रहा है कि पुलिस को गुमराह करने के लिए कातिल ने ऐसा किया है। चौंकाने वाली बात तो ये है कि ब्लैक बोर्ड पर क्लास वर्क में 20 पाँच दो हज़ार तेईस की तारीख लिखी गई है, जबकि परिवार और रिश्तेदारों का दावा है कि मदरसे में कोरोना काल से पढ़ाई बंद है। अब सवाल उठता है कि बंद पड़े मदरसे में कौन पढ़ा गया। ऐसा लग रहा है कि कातिल पुलिस को गुमराह करने के लिए गलत तारीख लिख गया है।